Hello friends, welcome to GyanMe. आज हम पढ़ेंगे Chapter 7 कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का Exercise 7.1 का क्वेश्चन नंबर 1 का part 3। Find the distance between the following pairs of point. Third part A comma B comma A minus A comma minus B. तो हमारे पास दो पेयर ऑफ पॉइंट्स दे रखे हैं, एक पेयर ये रहा और एक पेयर ये रहा। इन दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हमें निकालना, और डिस्टेंस निकालने के लिए हमें पता होना चाहिए डिस्टेंस फॉर्मूला। तो पहले हम समझ लेते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है। आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास डिस्टेंस फॉर्मूला है। यहाँ पे आप देखोगे दो पॉइंट्स, एक पहला पॉइंट क्या है ए, दूसरा पॉइंट क्या है बी। अब ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं x one comma y one और बी पॉइंट के coordinates x two comma y two. अब ये कोऑर्डिनेट्स मैंने यहाँ पे एक्स वन और वाई वन के फॉर्म में, असली में एक न्यूमेरिकल वैल्यू होगी, जैसे कि two comma three, four comma five something. अब इन दोनों पॉइंट के बीच का अगर डिस्टेंस निकालना है ए बी, तो क्या आएगा under root of x two minus x one, मतलब एक्स का एक कोऑर्डिनेट दूसरे कोऑर्डिनेट से सब्ट्रैक्ट होगा और उसका होल स्क्वायर का, plus y two minus y one, मतलब वाई का एक कोऑर्डिनेट दूसरे कोऑर्डिनेट से सब्ट्रैक्ट होगा। याद रखना ये हम किसी भी साइड से ले सकते हैं और हम इसको किसी हिसाब से सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे दो कोऑर्डिनेट्स आप देख सकते हो, ए कॉमा बी और माइनस ए कॉमा बी। तो इसके बीच का हम, हम मान लेते हैं ये हमारा एक पॉइंट ए होगा, ये पॉइंट बी होगा, या हम इनके बीच का सीधा डिस्टेंस लिखते हैं। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। हमें अब वैल्यूज पुट करनी है। अब इनमें से हम किसी को भी एक्स वन मान लेते हैं, किसी को भी एक्स टू मान लेते हैं। इसको मैं मानूंगा एक्स वन, इसको माना मैंने वाई वन, इसको माना एक्स टू और इसको माना वाई टू। ठीक है, एक्स के साथ हमेशा वाई आएगा। तो अब वैल्यूज पुट करते हैं, डिस्टेंस बिटवीन दोनों पॉइंट्स निकालते हैं। एक्स टू क्या है हमारा माइनस ए और एक्स वन क्या है हमारा ए, तो माइनस ए, ये फॉर्मूला वाला माइनस आएगा तो माइनस ए, ठीक है, तो माइनस ए माइनस ए का whole square plus similar way y two क्या है हमारा माइनस बी और वाई वन क्या अगेन माइनस, ये माइनस वाला फॉर्मूला वाला माइनस और अगेन माइनस बी, तो माइनस बी माइनस बी का, तो डिस्टेंस बिटवीन बोथ पॉइंट्स क्या होगा अंडर रूट, देखो माइनस ए माइनस ए क्या होगा माइनस टू ए का whole square, similar way minus B minus B क्या होगा माइनस टू बी का होल स्क्वायर। तो distance between both the points equals to, देखो माइनस टू ए का होल स्क्वायर। अब याद रखना माइनस का भी स्क्वायर हमेशा प्लस में आता है, तो माइनस टू ए का क्या होगा टू का स्क्वायर होता है फोर, ए का स्क्वायर होता है ए स्क्वायर, माइनस टू का स्क्वायर भी क्या होता है फोर, ठीक है। सिमिलर वे माइनस टू का स्क्वायर होगा अगेन फोर और बी का स्क्वायर तो बी होगा, ठीक है, तो फोर बी स्क्वायर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फोर है, यहाँ पे भी फोर है। अब याद रखना अंडर रूट ऑफ फोर क्या होता है हमारा टू होता है, क्योंकि फोर को हम लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई बाई टू और दो का पेयर एक बाहर आ जाता है रूट के। तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं फोर है, यहाँ पे भी फोर है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ फोर कॉमन लेके a square plus b square. अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करूंगा, इस फोर को मैं रूट से बाहर ले आऊंगा। जब भी फोर रूट से बाहर आएगा तो क्या हो जाएगा टू, और अंदर क्या बच जाएगा a square plus b square. और हमसे बोला गया था दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालो, तुमने डिस्टेंस निकाला क्या आ गया two under root a square plus b square, ठीक है। ये था हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला जो आपको याद रखना है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। हमारा क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है। Thank you for watching GyanMe।